केंद्र सरकार ने मंगलवार को एक नए गजट नोटिफिकेशन के माध्यम से Jammu Kashmir Union Territory के लिए नए नियम तैयार किए हैं। इनमें वहाँ नागरिकता किसको हासिल होगी, यानी कि डोमिसाइल, उसको नए सिरे से परिभाषित किया गया है। अभी तक वहाँ के डोमिसाइल, Jammu Kashmir जब राज्य था तब वहाँ की जो डोमिसाइल था, यानी वहाँ का नागरिक कौन होगा, इसका फैसला भारतीय संविधान का अनुच्छेद 35 ए किया करता था। लेकिन Jammu Kashmir पुनर्गठन कानून के पहले राज्यसभा और उसके बाद लोकसभा में पारित होने के बाद अब जो ये नया नोटिफिकेशन मंगलवार को केंद्र सरकार ने जारी किया है, उसके बाद से नए नियमों के तहत वहाँ नागरिकता दी जाएगी। नागरिकता दिए जाने का अख्तियार तहसीलदार को दिया गया है और उसके विरुद्ध अगर किसी को कोई आपत्ति है तो वो कंसर्न्ड डीसी के पास अपनी शिकायत लेकर या अपील लेकर जा सकता है। नए नियमों के मुताबिक जो भी व्यक्ति, हिंदुस्तानी नागरिक, जो भी वहाँ पर यानी कि Jammu Kashmir Union Territory में 15 बरस तक रहेगा, उसको इस बात का उसको इस बात का लाभ मिलेगा और वहाँ की नागरिकता हासिल कर पाएगा। इसके अलावा जो भी वहाँ पर 7 बरस तक एक छात्र के तौर पर अध्ययन करेगा, साथ ही 10वीं और 12वीं क्लास वहाँ से पास करेगा Jammu Kashmir से, उनको भी नागरिकता हासिल करने का अख्तियार होगा। इससे सीधा लाभ होगा उन कर्मचारियों को जो ऑल इंडिया सर्विसेज के हैं, वहाँ नौकरी करते हैं। इसके अलावा बैंकिंग के जो सेक्टर्स के कर्मचारी हैं, तो पी एस यूज़ जो हैं उनके कर्मचारी हैं, उन तमाम लोगों को इसका सीधा-सीधा लाभ होगा। इसके अलावा जिस तरीके से हमने देखा था कि Jammu Kashmir के पुनर्गठन, जो पहले एक राज्य था उसको Union Territory दो अलग-अलग हिस्सों में बांट दिया गया था। Jammu Kashmir एक टेरिटरी है और लद्दाख जो है वो दूसरी टेरिटरी के तौर पर उभर के सामने आया था, जो 31 अक्टूबर साल 2019 को आधिकारिक तौर पर घोषित हो गया था।